हेलो गाइस, नमस्ते, good morning, welcome back to my channel. कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ मेरी सारी यूट्यूब फैमिली और जो यूट्यूब फैमिली नहीं भी हैं वो भी बिल्कुल ठीक होंगे। सो मॉर्निंग की शुरुआत हो गई है, बाहर बारिश होके हटी इसलिए वो जो फ्लैग भी है ना वो थोड़ा नीचे सा गिर गया है। अभी जब हवा आ जाएगी तो वो अच्छे से लहराने लग पड़ेगा। सो, सुबह सुबह गाइस बस उठ के आ, कमरे को अच्छी अच्छी सी लाइट दे के और उसके बाद अपना बेड बना दूंगी और उसके बाद अपनी जो मॉर्निंग की स्किन केयर रूटीन है वो कर लूँगी। तो स्किन केयर रूटीन में कुछ ज़्यादा नहीं, सबसे पहले तो मैंने अपने टीथ वॉश करने हैं क्योंकि ओरल हेल्थ जो होती है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, क्योंकि इस मुंह से ही हम हर चीज़ को खाते हैं, अंदर जाती है और वो सबसे ज़्यादा क्लीन चाहिए हमें। तो स्किन केयर में मैंने रिसेंटली आप लोगों के साथ शेयर किया है मामा अर्थ का जो सारा सीरीज़ मैं वही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसके रिज़ल्ट्स देखने हैं। तो सबसे पहले मैंने फेस वॉश कर लिया है, फिर मैंने लगा लिया है टॉनिक और उसके बाद फिर मैंने क्रीम लगा ली है। सो उसके बाद मैं नीचे आ गई हूँ गाइज़, अपनी जो चिमनी होती है, फायर प्लेस होता है, उसको साफ़ करूँगी और घर को गर्म करने की कोशिश करूँगी। अच्छा जी, तो ये जो आज की मेरी रूटीन है ना, ये मेरी वीकेंड की रूटीन है जब बच्चे घर हैं। सो, बच्चे जब घर हैं उस टाइम ये वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करने का जो कारण है वो आपको टाइटल से पता लग ही गया होगा, क्योंकि टाइटल में आप लोगों को मैंने ये बताने की कोशिश की है कि आपको बेटा है या बेटी, आ, बस सोच को बदलने की ज़रूरत है। तो वो सोच हमें कैसे बदलनी है, आप साथ साथ में मेरी वीडियो को देखते जाइए और साथ साथ में जो भी मैं आपको पेरेंटिंग टिप, Motherhood tips दूंगी। अच्छा जी, ये जो Motherhood tips हैं ना वो सबके लिए हैं जिनके बच्चे अभी छोटे हैं और वो बड़े हो रहे हैं। तो ये जो मेरा मेन आज का टॉपिक है वो ये है कि आपके घर में चाहे हो लड़का बेटा और चाहे हो बेटी, जैसे मेरे बच्चे हैं ना वो अभी छोटे हैं, एक आठ साल का है, एक चार साल का है। तो बहुत सी ऐसी मदर्स होंगी जो मेरी इस वीडियो से रिलेट करती होंगी कि उनके पास छोटे बच्चे हैं, इससे भी छोटे हैं या बड़े हैं इनसे। तो क्या प्रॉब्लम होती है कि हमारे घरों में जब आ, हमारे आ, मेरी सिस्टर जो मुस्लिम सिस्टर्स हैं, इंडियन सिस्टर हैं, एशियन सिस्टर्स की यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ फ़िलहाल, सो उनके घरों में जब बेटा होता है और बेटी होती है, तो जब होता है बे, होती है बेटी तो ना बड़े खुश होते हैं सारे कि ये हमारा साथ देगी, ये हमें हमें पूछेगी, हमारा ख्याल करेगी, क्योंकि इससे हमारी दर्द होगी। और जब बेटा होता है तो बड़े खुश होते हैं, ये हमारा नाम रोशन करेगा, हमारे घर को आगे लेके जाएगा, इसमें हम इन्वेस्ट करेंगे या कुछ भी। तो आजकल तो जो सारे ही, मैं उम्मीद करती हूँ कि 99% जो पेरेंट्स हैं उनके घर में चाहे लड़का हो जाए चाहे चाहे लड़की हो जाए, वो दोनों को सेम एजुकेशन देते हैं, सेम उन पे पैसे खर्च करते हैं, सेम उनके कपड़ों पे पैसे खर्च करते हैं और दुनिया की जो भी शय है ना उनको बराबर की करते हैं।
सो, बराबर की शय करने के बाद भी कई केसेस में हम ये देखते हैं कि जो पेरेंट्स हैं ना, वो जो हमारी ग्रोइंग बेटियां होती हैं, जो मदर्स होती हैं खास करके, वो अपनी बेटियों को ये चीज़ सिखाती हैं कि आपको कुकिंग कैसे करनी है, आपको क्लीनिंग कैसे करनी है, आपको घर को कैसे मैनेज करना है। और जो ये टिप्स हैं बेटियों के लिए, ये बहुत ही छोटी उम्र से, लाइक छः साल के बाद ही आप लगा लीजिए शुरू हो जाती हैं, क्योंकि वो बच्चियां अपनी मदर्स की खेल खेल में ही हेल्प करने लग पड़ती हैं। और जो बेटे हैं हम उनको ये चीज़ें नहीं सिखाते हैं। तो ये बात बिल्कुल गलत है। जहां हमने ये डिसाइड कर लिया कि बेटियों को हमने बेटों के जैसे समझना है, तो फिर बेटों को भी हमें सेम वही चीज़ें सिखानी है जो हम बेटियों को सिखाते हैं। फ़र्क हमारी नज़र में है। बच्चे कोरा कागज़ हैं, उनको कुछ नहीं पता है। हमें एज अ मदर उनको सिखाना है कि जो लड़की है वो हर काम कर सकती है और लड़का भी हर काम कर सकता है। सिर्फ लड़के को ये नहीं सिखाना है कि आपको अर्न करना है और आपको घर चलाना है, और लड़की को सिर्फ ये, अगर लड़की के लिए हम ज़्यादा मुश्किल बनाते हैं उल्टा, क्योंकि लड़की को हम ये कहते हैं कि आपको इंडिपेंडेंट भी बनना है, अपने पैरों पर खड़े होना है, अच्छी मार्क्स लेके आने हैं, स्टडी करनी है, और साथ साथ में ही हम उनको सिखाते हैं कि घर के काम कैसे करते हैं। सो लड़कियों के लिए हम ज़्यादा डिफ़िकल्टी क्रिएट करते हैं, इंस्टेड ऑफ लड़कों को हम रिलैक्स रखते हैं कि आपको छोड़ो कोई बात नहीं, ये मम्मा कर लेगी, आप मत करो, आप खेलो, आप पढ़ो। नहीं, जो कोरा कागज़ है, छोटा बच्चा है ना, हम तभी से ही स्टार्ट करेंगे। अब जैसे ये मेरा बेटा है, आज की मेरी ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करने का रीज़न यही था। बच्चे घर पे हैं तो वो मेरी क्लीनिंग में, यहाँ बर्तन साफ़ करने में, बेड लगाने में, हर चीज़ में मेरी हेल्प कर रहा है, क्योंकि मैं उससे हेल्प मांग रही हूँ। और ये देख के जो ये मेरा छोटा बेटा है ना, छः साल से छोटा है, वो चार साल का है, तो वो भी चाह रहा है कि मैं मम्मा की हेल्प करूँ। तो ये बात यह है कि जब आप सिखाएंगे उनको, उनको तभी पता लगेगा, उनको बिना सिखाए नहीं पता लगेगा, क्योंकि वो ये नहीं है कि वो लड़के हैं तो हमें उन्हें ये चीज़ें नहीं सिखानी है, क्योंकि कोई भी चीज़ लड़के और लड़की के लिए कहीं भी लिखी नहीं गई है कि ये काम सिर्फ लड़की के लिए है और ये काम सिर्फ लड़के के लिए है। ऐसे तो अगर हम एग्जाम्पल दें कि जो मास्टर शेफ़ होते हैं बड़े बड़े, संजीव कपूर है, तो वो कुकिंग करता है, तो वो क्या लड़की तो बन नहीं गया ना, ये उसका प्रोफेशन है। तो उसी तरीके से बहुत बहुत गूगल में भी कहीं पे भी कितनी जगहों पे लड़कियां लगी हुई हैं, तो वो क्या लड़का तो बन नहीं गई ये सारे काम करके। तो उसी तरीके से ही अगर आपके पास बेटा है या बेटी है, उनको आप घर के कामों में छोटे होते से ही उनकी दिलचस्पी बढ़ाएं, उनसे हेल्प लें, तो आप यकीन मानिए वो खुद ही बहुत ज़्यादा खुश होंगे, उन्हें अच्छा लगेगा, क्योंकि वो उनके लिए एक नई चीज़ है जो सीख रहे हैं। सो कोई भी काम ऐसा नहीं है जो लड़के या लड़की के लिए।
Tiri, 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 che bello!
Sapevo che si poteva pure lavare così.
Ecco.
अभी आप देख सकते हैं कि वो गाने गा गा के मेरे साथ मेरी हेल्प कर रहा है, तो इससे साफ पता लग रहा है कि वो बहुत खुश है। तो ये आज की वीडियो एक जर्नल सभी मदर्स के लिए है, एक मदरहुड टिप है, पेरेंटिंग टिप है।
Sciacquo, sciacquo, sciacquo.
Acqua e metti.
Che bello sciacqua.
Bravo.
Devo lavare questo schifello schifoso perché è davvero sporco. È davvero sporco, sporco e dietro è tutto rosso. Taradara. Che bello, che bello, che bello, che bello, che bello, che bello, che bello.
Che bello, bello, che bello lavorare insieme in famiglia.
अच्छा जी, अब यहाँ पे बात करते हैं सोच को कैसे बदलने की ज़रूरत है। तो सोच हमारी ये कहती है कि कुछ पर्टिकुलर जो काम है वो लड़कियों के लिए बने हैं और कुछ पर्टिकुलर काम जो हैं वो लड़कों के लिए बने हैं। बट रेवोल्यूशन के साथ साथ हमने ये अडेप्ट की हैं चीज़ें कि लड़की के लिए सिर्फ घर के काम नहीं बने हैं, लड़की बाहर के भी काम करेगी। बेटी बेटी जो है वो वो बाहर के काम भी करेगी, जैसे कि अच्छी स्टडी कर लेना और उसके बाद अच्छी पोस्ट पे जॉब करना और उसके बाद घर में अपनी इकोनॉमिकली फाइनेंशियली अपने पेरेंट्स की हेल्प करना। फिर उसके बाद जब वो बड़े हो जाते हैं, उनके पार्टनर्स के साथ हो जाते हैं, तो फिर वो बातें मैं बाद में नेक्स्ट वीडियोस में कभी करूँगी। अभी मैं कर रही हूँ जो छोटे बच्चों से ही हमें शुरू करनी है। उनकी जो स्टेट ऑफ माइंड है, उनका जो mindset है, वो उनको नहीं पता, वो हम ही देते हैं उनको वो mindset. तो वो हमें कैसे ग्रो करना है, यहाँ पे इस वजह से सोच बदलने की देर है कि जैसे कि हमारी सोच ये बदल गई है कि लड़कियों के लिए बाहर के काम भी बने हैं, तो क्यों ना ये कोशिश भी की जाए कि जो हमारी जनरेशन, जो मेरी एज की मदर्स हैं, वो उनके बच्चों में जो जिनके पास लड़के भी हैं और लड़कियां भी हैं, तो वो अपने बेटों को ये कोशिश करें कि वो घर में अपनी मदर्स की हेल्प करें, क्योंकि आने वाले टाइम के लिए ये एक अच्छा फ्यूचर हम देंगे अपने बच्चों को। क्योंकि चाहते और ना चाहते हुए भी पहले से ही, बचपन से ही, यहाँ से ही स्टार्ट हो जाती हैं डिफ़िकल्टीज़ हम खुद ही अपने बच्चों की लाइफ में लेके आने के लिए मदर्स बीज बनाती रहती हैं, ना चाहते हुए भी। हमारा अपनी तरफ से प्यार होता है मदर्स का बच्चों के लिए, पर वो फ्यूचर में जाके प्रॉब्लम्स बनती हैं। वो कैसे प्रॉब्लम बनती हैं और वो आ, क्या चीज़ें होती हैं वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, क्योंकि अभी मैं इस टॉपिक पे आप लोगों के साथ बात करनी शुरू कर रही हूँ, तो मैं आपको नेक्स्ट और नेक्स्ट बताती जाऊँगी। क्योंकि फ्रेंड्स, जो ये इन्फिनिटी चेन बनी हुई है ना हमारे ग्रैंड पेरेंट्स की, फिर उनके पेरे उनके पेरेंट्स की, उनके अगों आगे से बच्चों की, अगों उन्हां दे बच्चों दी, अगों उन्हां दे बच्चों दी, और फिर आ गए हमारे पेरेंट्स और फिर आ गए हम। तो इस सारी हमें चेन को कहीं ना कहीं जाके तो ब्रेक करना है ना, और ये चेन तभी ब्रेक हो सकती है जब हम कभी कहीं से स्टार्ट करें। तो कहते हैं ना, चैरिटी बिगिंस फ्रॉम होम, तो पहले हम अपने घर से ही स्टार्ट करेंगे। सो, कैसे हमें चेंज करना है, कैसे हमें इस चेन को तोड़ना है, इस सोच को बदलने की कोशिश करेंगे। और घर में आपके चाहे बेटा है चाहे बेटी है, उनको इक्वल ट्रीटमेंट अगर हम हर चीज़ में दे रहे हैं तो बेटियों के साथ ये हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि उनको ही घर के काम सिखाएं और उनको ही माइंड में सेट करें कि आपने ही अपने फादर की घर के कामों में हेल्प करनी है, अगर मम्मा एबसेंट है तो आपने करनी है, और आपने ही अपने ब्रदर की हेल्प करनी है। और फ्यूचर में जाके जो किसकी हेल्प करनी किसकी नहीं करनी वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, मैं पहले भी बता रही हूँ। अभी हम यहाँ से छोटे की बात कर रहे हैं। सो, ऐसे आप अपनी बेटियों के लिए भी डिफ़िकल्टी क्रिएट कर रहे हैं और ना चाहते हुए भी बेटे के लिए भी डिफ़िकल्टी चेंज कर रहे हैं, क्योंकि उनका mindset हो रहा है बचपन से ही कि ये काम मेरे लिए नहीं बना है। तो जिस दिन उनको वो काम करना पड़ेगा तो उनको वो पर्सन जो उससे वो काम करवाएगा ना, वो कभी अच्छा नहीं लगेगा। उनको यही लगेगा कि मेरी माँ बहुत अच्छी थी उन बेटों को, उन बच्चों को, जैसे मेरा बेटा है। और रैंडमली हर किसी जो पेरेंट्स का, जो मेरी एज की लेडीज़ हैं, उनके जो बच्चे हैं, उनको यही लगेगा मेरी मम्मा ही अच्छी थी, जैसे कि आज तक साइकिल ये चला आ रहा है। सो I hope guys मेरी आज की ये Motherhood Parenting टिप आपको अच्छी लगी हो। तो जिस जिसको ये टिप अच्छी लगी है वो लाइक ज़रूर देके जाइएगा, और जिसको अच्छी नहीं लगी है वो ज़रूर डिसलाइक देके जाइएगा, ताकि पता चले अभी हम सोसाइटी में mindset है जो हमारा वो कहाँ तक पहुँचा है और सोच कितनी और कहाँ तक ग्रो हो पाई है। सो, ऐसे मुझे और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी नेक्स्ट अपनी वीडियो में आप लोगों के साथ ऐसे टॉपिक्स में बात करके। सो, आपने आज का मेरा जो रूटीन है अगर इंजॉय किया हो और अगर मेरी ये टिप्स इंजॉय की हो, लाइक की हो, तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मोटिवेशन बातें करेंगे।